उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी UPTET 2022 का सेशन फिर से शून्य होने के कगार पर आ चुका है। हम लोग बिल्कुल साल के अंतिम पड़ाव में हैं, लेकिन UPTET की कहीं दूर दूर तक चर्चा नहीं है। आने वाले वर्ष में पहले शिक्षक भर्ती आएगी या फिर UPTET, इसके बारे में बहुत सारे प्रश्न आ रहे थे। साथ ही साथ बहुत से अभ्यर्थियों का ग्रुप SCERT कार्यालय पर भी उपस्थित था। इसी मुद्दे को लेकर के क्या सूचना मिल रही है SCERT के माध्यम से, डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit YouTube channel. अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इस समय सोशल मीडिया साइट्स पर 51,000 शिक्षक भर्ती को लेकर के खबरें वायरल हो रही हैं। शासन की तरफ से अभी कुछ भी स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है कि शिक्षक भर्ती होगी अथवा नहीं होगी। जब भी कुछ उम्मीद जगती है तो प्रदेश सरकार के द्वारा ये दावे किए जाते हैं कि पिछले वर्षों में पहले कार्यकाल में उनके द्वारा कई भर्तियाँ की जा चुकी हैं। तो सरकार के मन में क्या है भर्ती को लेकर के, ये अभी स्पष्ट नहीं है, क्योंकि सरकार ने अपने पत्ते खुद नहीं खोल रही है कि शिक्षक भर्ती को लेकर के उनका रोड मैप क्या है। हालांकि जब भी शिक्षक भर्ती आएगी उससे पहले UPTET की ही परीक्षा का आयोजन होगा। SCERT पर अभ्यर्थी इसी मुद्दे को लेकर के उपस्थित थे कि शिक्षक भर्ती या फिर UPTET पहले कौन सा होगा। तो शिक्षक भर्ती के मुद्दे पर कोई भी स्पष्टीकरण या फिर स्पष्ट जवाब SCERT कार्यालय में अभ्यर्थियों को नहीं दिया गया है। उनके द्वारा सिर्फ यही बातें दोहराई गई हैं कि पहले आयोग बनेगा, उसके बाद से ये सभी चीज़ें होंगी, उसके बाद से सिलेबस तय होगा, उसके बाद से एग्जाम होगा, उसके बाद से मतलब एक तरीके से चीज़ों को गोल गोल घुमाने की कोशिश की गई है। स्पष्ट जवाब नहीं दिया गया है कि शिक्षक भर्ती कब होगी, होगी भी अथवा नहीं होगी। इसी के क्रम में UPTET के बारे में पूछे जाने पर SCERT से अभ्यर्थियों को ये सूचना मिली है कि UPTET का जो आयोजन है वो फरवरी मार्च में किया जा सकता है और इसकी जिम्मेदारी अभी बातचीत चल रही है कि SCERT को दी जा सकती है। हालांकि ये अभी तक कोई भी कंफर्म न्यूज़ नहीं है, ना तो शासन के द्वारा और ना ही SCERT के द्वारा। ये बातें जो निकल करके आ रही हैं कि आयोग बदलने की तैयारी चल रही है, आप लोगों ने न्यूज़पेपर में भी पढ़ा होगा कि PNP को अब सिर्फ DLED की परीक्षाएं कराने की जिम्मेदारी दी जा सकती है, बाकी UPTET और supertet की परीक्षा का आयोजन एक नए आयोग के द्वारा किया जा सकता है। अब जितना विलंब आयोग बनने में होगा उतना ही विलंब शिक्षक भर्ती में होने वाला है, क्योंकि नया आयोग बनते ही उसको इतनी बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी जा सकती कि शिक्षक भर्ती का तुरंत पेपर करा दिया जाए। उसके बाद से पहले शिक्षक भर्ती से पहले उसको एक UPTET की परीक्षा का एक सैंपल कराने की जिम्मेदारी जरूर दी जाएगी, ताकि ये अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभा पा रहे हैं अथवा नहीं। क्योंकि वेल एस्टेब्लिश्ड PNP संस्था जो कि काफ़ी सालों से रन कर रही थी, बावजूद इसके UPTET को लेकर के बहुत सारी गलतियां इनके द्वारा की जाती हैं। चाहे आप कोई भी UPTET का पेपर उठा करके देख लीजिए, सोशल मीडिया साइट्स पर इनका पेपर पहले ही वायरल हो जाता है। तो कोई भी नया आयोग जो बनेगा उस पर इतनी बड़ी जिम्मेदारी शायद सरकार ना देना चाहे डायरेक्ट शिक्षक भर्ती करने के संदर्भ में। पहले UPTET की ही परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, उसके बाद ही supertet की परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, कंफर्म होने के बाद से कि हाँ आयोग सक्षम है इतने बड़े स्तर पर इतनी बड़ी परीक्षा कराने के संदर्भ में। और SCERT का भी कहना है कि फरवरी मार्च में तैयारियाँ शासन की तरफ से एक तरीके से चल रही है यूपी टेट को लेकर के। हालांकि अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है, क्योंकि जो भी बातें हैं, जो भी यूपी टेट को लेकर के बातें चल रही हैं वो शुरुआती स्टेज में है, क्योंकि सरकार से फंडिंग पहले अलॉट होता है और उसके बाद ही पेपर और ये सभी चीज़ें तैयारी शुरू होती है। तो अभी ये सब शुरुआती स्टेज में है। फरवरी मार्च में यूपी टेट को लेकर के चर्चाएँ तेज़ हैं। और जहाँ तक शिक्षक भर्ती की बात है तो एससीईआरटी ने स्पष्ट जवाब नहीं दिया है। उनके द्वारा यही बातें दोहराई गई हैं, प्रतिबद्धता जाहिर की गई है कि आयोग जो बनने वाला है उस पर कार्य चल रहा है और आयोग बनने के बाद ही शिक्षक भर्ती पर विचार किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपके डाउट काफ़ी हद तक क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।